नमस्कार, मैं डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ आपका Sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों में अगर आप अपने बच्चों का दाखिला ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के तहत दूसरी, तीसरी, चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं या नौवीं कक्षा में करवाना चाहते हैं तो आपको मिलने वाला है सुनहरा मौका। जी हाँ, E W S freeship category के फॉर्म निकलने वाले हैं और फॉर्म निकलने की तिथि है 22 जून। फॉर्म हमेशा की तरह ऑनलाइन माध्यम से ही निकाले जाएंगे, यानी कि आप घर बैठे डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वेबसाइट पर जाकर फॉर्म को भर पाएंगे। फॉर्म के लिए जिस वेबसाइट पर आपको जाना होगा वह है W W W dot edudel dot nic dot in. आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। फॉर्म को कैसे भरना है और किस वेबसाइट पर जाना है, कैसे आगे जाकर फॉर्म को जमा करवाना है, सारी जानकारी मैं आपके लिए लेकर आऊँगी। हमेशा से लेकर आती हूँ Sabkishiksha के माध्यम से। लाखों की संख्या में बच्चों का दाखिला देश भर के अलग-अलग स्कूलों में हो चुका है। 22 जून को फॉर्म निकलेंगे, जो कि होगा बृहस्पतिवार यानी कि थर्सडे। उसके बाद फॉर्म भरकर जमा करने की अंतिम तिथि होगी 3 जुलाई, जो कि होगा सोमवार, और शाम 5 बजे तक ही फॉर्म जमा होंगे। यानी कि 3 जुलाई सोमवार शाम 5 बजे के बाद फॉर्म जमा नहीं कर पाएंगे आप ऑनलाइन। मैं आप सभी को कहूँगी 3 जुलाई का इंतज़ार ना करते हुए आप पहले जल्दी फॉर्म जमा करवाएं। इसका मतलब यह नहीं है कि जिस दिन फॉर्म निकल रहे हैं 22 जून को उसी दिन आप जमा करवा दें। जी नहीं, 22-23 को रुकिएगा, 24-25 को आप अपने बच्चे का फॉर्म भरकर जमा करवा सकते हैं। उसके बाद 12 जुलाई को रिजल्ट निकल जाएगा, वो होगी पहला computerised draw E W S freeship category का, और उसके बाद अगले ही दिन से दाखिला प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और 31 जुलाई तक बच्चों का दाखिला आप उस स्कूल में करवा पाएंगे जिसमें बच्चे का नाम आया है। साथ ही एक महत्वपूर्ण बात भी बताना चाहूँगी कि जिस स्कूल में बच्चे का नाम आएगा उस स्कूल को बदला नहीं जा सकता, इसीलिए आपको फैसला लेना होगा कि क्या आप स्कूल में अपने बच्चे का दाखिला करवाना चाहते हैं कि नहीं। अगर कोई दुविधा है, परेशानी है तो आप डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन कॉल कर कर भी बात कर पाएंगे। लेकिन इस समय जो सबसे ज़्यादा सवाल मुझसे पूछे जा रहे हैं वह है उम्र से संबंधित। तो कोशिश करूंगी इस वीडियो में उम्र से संबंधित आपके ढेर सारे डाउट्स को क्लियर करूं। सबसे पहले जब भी आप अपने बच्चे की उम्र का आंकलन लगाते हैं तो आप इस प्रकार से लगाइए कि आपका बच्चा 31 मार्च 2023 जो कि निकल चुका है, जो कि निकल चुका है, उस दिन वह कितने साल का था। इस हिसाब से आप बच्चे की उम्र का आंकलन लगाएंगे। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि फॉर्म जून में निकल रहे हैं या फॉर्म जुलाई में निकल रहे हैं। 2023-24 के जो भी दाखिले होंगे जिस भी स्कूल में होंगे, भारत के जिस भी कोने में होंगे, जिस भी कक्षा में होंगे, बच्चे की उम्र का आंकलन हमेशा 31 मार्च 2023 पर रखकर ही लगाया जाएगा। उसी प्रकार से जब वर्ष 2024-25 के दाखिले होंगे तो 31 मार्च 2024 पर रखकर लगाया जाएगा, वह अगले साल के लिए होगा। लेकिन इस साल के दाखिलों के लिए 31 मार्च 2023 जो कि निकल चुकी है, उस पर आप बच्चे की उम्र रखेंगे कि उस दिन आपका बच्चा कितनी उम्र का था, वह कितने साल का था, उसी हिसाब से आप फैसला ले पाएंगे कि आपका बच्चा इस कक्षा में दाखिले के योग्य है या नहीं। तो अगर आप चाहते हैं अपने बच्चे का दाखिला कक्षा दूसरी में करवाना, तो आपके बच्चे की उम्र छः वर्ष होनी चाहिए। दूसरी में दाखिले के लिए छः वर्ष उम्र होनी चाहिए। छः वर्ष कुछ दिन भी चलेगा, छः वर्ष कुछ महीने भी चलेगा, लेकिन सात वर्ष बच्चे की उम्र नहीं होनी चाहिए, ना ही पाँच होनी चाहिए। बच्चे की उम्र सीधे तौर पर छः साल होनी ही चाहिए। तो कक्षा दूसरी में दाखिले के लिए बच्चे की उम्र हो छः साल, तीसरी में दाखिले के लिए बच्चे की उम्र होनी चाहिए सात साल। याद रखिएगा, सात साल बच्चे की उम्र होनी चाहिए कौन सी कक्षा में दाखिले के लिए? तीसरी में। कक्षा चौथी में दाखिले के लिए उम्र होनी चाहिए आठ साल। कक्षा पांचवी में दाखिले के लिए बच्चे की उम्र कितनी होनी चाहिए? नौ साल। कक्षा पांचवी में दाखिले के लिए उम्र होनी चाहिए नौ साल। छठी में दाखिले के लिए उम्र होनी चाहिए दस साल। छठी में दाखिले के लिए कितनी वर्ष उम्र होनी चाहिए बच्चे की? दस वर्ष। सातवीं में दाखिले के लिए बच्चे की उम्र होनी चाहिए ग्यारह साल। आठवीं में दाखिले के लिए उम्र होनी चाहिए बारह साल और नवीं कक्षा में दाखिले के लिए बच्चे की उम्र होनी चाहिए तेरह साल। फिर से बताती हूँ, दूसरी में छः, तीसरी में सात, चौथी में आठ, पांचवी में नौ, छठी में दस, सातवीं में ग्यारह, आठवीं में बारह और नौवीं में तेरह वर्ष। याद रखिएगा, आप में से बहुत से लोग मुझसे सवाल पूछते हैं कि मैम हमारा बच्चा अभी पाँच छः दिन पहले इतने साल का हो गया है, क्या इस कक्षा के लिए वह योग्य है? पिछले महीने इस साल का हो गया है, क्या वह इस कक्षा के लिए योग्य है? आने वाले महीने में इस साल का हो जाएगा, क्या वह इस कक्षा के लिए योग्य है? इन सवालों का जवाब क्या दूं, कई बार सोचती हूँ और यह सोचती हूँ कि आपको यह बात बार बार बता रही हूँ, इसीलिए अब आपको खुद उम्र का आंकलन लगाना आना चाहिए। खुद आप हिसाब लगाइए, इकतीस मार्च 2023 जो कि निकल गई, उसमें आपके बच्चे की उम्र क्या होगी। जो 31 मार्च 2023 को आपके बच्चे की उम्र थी, उसी उम्र के हिसाब से आप फैसला लगाएंगे कि आपका बच्चा उस कक्षा में दाखिले के योग्य है, एलिजिबल है, जिसमें आप अपने बच्चे का दाखिला करवाना चाहते हैं कि नहीं। उम्मीद करती हूँ, उम्मीद करती हूँ आपको जो मैं ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी बता रही हूँ आपको समझ आ रही होगी। साथ ही अपने आस पड़ोस के, अपने रिश्तेदारों के, अपने दोस्तों के, अपने जान पहचान में जो भी बच्चे हैं उन सभी को बताइए E W S freeship category, जिसके तहत इनकम सर्टिफिकेट जिनके पास है एक लाख से कम सालाना आय का, जिनके पास बीपीएल कार्ड है, आई कार्ड है या फिर फूड सिक्योरिटी कार्ड है, यह सभी कागजात दिल्ली के बने होने चाहिए। इन चारों में से किसी के पास एक भी कागजात है, एक भी कागजात है जो कि दिल्ली का बना है, वह लोग दिल्ली में ही रहते हैं, उनके पास दिल्ली का ही रेजिडेंस प्रूफ यानी कि निवास प्रमाण पत्र है, तो ऐसी स्थिति में उनके बच्चों को दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों में पूरी तरह से मुफ्त पढ़ाई करने का मौका मिल सकता है और यह सुनहरा मौका है। साल में यह मौका एक ही बार मिलता है और उस मौके के बारे में ढेर सारी जानकारी हमेशा से मैं आपके लिए लेकर आती रही हूँ और आप सभी को कहना चाहूँगी कि इसकी जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप के माध्यम से शेयर करिए, फेसबुक पर इसे शेयर करिए। याद रखिएगा, अगर आपकी मदद से एक भी बच्चा बेहतर शिक्षा प्राप्त करता है, आपकी मदद से एक भी बच्चे का भविष्य बनता है, आपकी मदद से एक भी परिवार की तकदीर बदलती है, तो सोचिए बदले में आपको कितनी दुआएं मिलेंगी, कितना आशीर्वाद मिलेगा। उम्मीद करती हूँ इस जानकारी से आपको लाभ होगा। अब मुझे डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।